नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? ऑल फिट एंड फाइन आज की worksheet शुरू करें। तो जैसे पीछे बताया गया था कि आपको माध्य ही पढ़ाएँगे और पहली विधि है प्रत्यक्ष विधि। हालाँकि हमारे पास कई विधियाँ हैं, लेकिन सबसे आसान विधि और जिसे तुमने छोटी कक्षाओं में भी पढ़ा है, कक्षा नाइन्थ में भी आपने इसके कई प्रश्न किए थे, आज हम उसको दोहराएँगे, माध्य को हल करेंगे। संख्याओं का औसत मान माध्य कहलाता है। आप सभी को पता है कि माध्य को हम एक और नाम से जानते हैं जिसे हम कहते हैं औसत। तो जो संख्याएँ होते हैं उनको हम प्रेक्षण भी बोलते हैं। प्रेक्षण मतलब ऑब्जर्वेशन का हिंदी वर्ड है ये, कि वो संख्याएँ जो आपको प्राप्त हो रही है आंकड़ों में, वो जो आंकड़े हैं वो किसी खास मकसद से इकट्ठे किए जाते हैं ना, तो इसीलिए उसको प्रेक्षण कहा जाता है। तो इन संख्याओं का औसत मान माध्य कहला जाता है। तो और इसको जब दिखाना हो माध्य को, तो गणितीय रूप से कैसे लिखते हैं माध्य को? जैसे कि तुम लाइन सेगमेंट के लिए लाइन रेखा ऐसे बनाते हो, किरण ऐसे बनाते हो, रेखा दोनों दिशाओं में होती है, है ना, कोण का निशान ये होता है। इसी प्रकार माध्य का निशान ये है, एक्स बार, ठीक है, ये गणितीय रूप है। ये जब लिखा होगा तो अपने आप समझ दिया जाएगा कि ये माध्य है। आप देखिए रहो यहाँ पर एक्स बार, इसको सभी प्रेक्षणों का योग किया जाता है इसको निकालने के लिए, और प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग कर दिया जाता है। तो देखिए आपको एक क्रियाकलाप दिया है, यहाँ पर आपको कुछ आंकड़े दिए गए हैं और इनका औसत आपको ज्ञात करना है। तो ये सब आंकड़े जो दिए हैं इनको पहले तो हम गिनेंगे कितने हैं ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह आंकड़े हैं, यानी प्रेक्षणों की कुल संख्या हो गई पंद्रह। तो अब इसका जब औसत निकालना हो, औसत यानी माध्य, ये निकालना हो तो हम क्या करेंगे, सभी प्रेक्षणों का योग करेंगे। इन सबको जोड़ो, जोड़कर देखो क्या आता है, और फिर उसको प्रेक्षण की कुल संख्या यानी पंद्रह से भाग कर दो, ठीक है, उसको करो। तो ये हमने करके रखा है बच्चों, इसका जोड़ आएगा छः सौ नब्बे, पंद्रह से भाग करोगे तो छियालीस उत्तर आ जाएगा औसत। तो अगर हमें ये आंकड़े कुछ अलग प्रकार के दिख रहे हैं, अगर हमें वर्गीकृत आंकड़े मिल जाएं तो उनका माध्य हम कैसे निकालेंगे। वर्गीकृत आंकड़े क्या होते हैं? आंकड़ों का बारंबारता के साथ वर्ग अंतराल में निरूपण वर्गीकृत आंकड़े कहलाता है। आंकड़े रहते हैं, बारंबारता के साथ दिए गए होते हैं और वर्ग अंतराल भी रहता है, तो इसको आप वर्गीकृत आंकड़े कहते हो। और ये तुम्हारे जिस विधि से करेंगे हम लोग इसको हल, इसको हम बोलेंगे प्रत्यक्ष विधि। आज जो इस worksheet में ली जा रही है इसकी अनेक विधियां हैं और उनमें से एक विधि है प्रत्यक्ष विधि। आज हम वर्गीकृत आंकड़ों को माध्य प्रत्यक्ष विधि से निकालना सीखेंगे। तो ये देखो बच्चों, ये वर्ग अंतराल दिया गया आपको। यहाँ पे जो ये ज़ीरो से पाँच, ये जो ज़ीरो है और यहाँ पाँच से दस, ये ज़ीरो से पाँच जो है इसमें ज़ीरो जो होगा वो निम्न वर्ग सीमा होगी और पाँच होगी ऊपरी वर्ग सीमा। इसी तरह पाँच निम्न वर्ग सीमा, दस ऊपरी वर्ग सीमा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं ज़ीरो, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, ये सारी की सारी निम्न वर्ग सीमा है और इधर जो जितनी भी दी है ये सब अपनी ऊपरी वर्ग सीमा है। तो वर्ग अंतराल दिया गया होता है आपको और बारंबारता दी होती है, तो हम कहते हैं कि ये आपका वर्गीकृत आंकड़े हैं।
ठीक है? और इसके अंदर जो बच्चों आपके क्लास साइज़ होती है, पिछली worksheet में हमने करा था, तो क्लास का माप क्या होगा? पाँच होगा यहाँ पे, ज़ीरो से पाँच, पाँच से दस में पाँच है, फिर दस से पंद्रह में भी पाँच है। तो ये क्लास की चौड़ाई आप बोलोगे, कक्षा की चौड़ाई या कक्षा का माप, वो पाँच है। ठीक है? वर्ग माप उसको खास नाम दिया जाता है, वर्ग का माप कितना है, क्योंकि ये वर्ग अंतराल है ना। अच्छा, और एक चीज़ और यहाँ पे सतत की पिछली बार बात की गई थी। सतत क्या है कि जो यहाँ की ऊपरी वर्ग सीमा है वो इधर निचली वर्ग सीमा है। यहाँ पे ये ऊपरी वर्ग सीमा है दस, यहाँ पर ये निचली है, तो ये सतत चल रहा है, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, इस तरह से जो वर्ग अंतराल होते हैं ये सतत होते हैं। ठीक है, अब जैसे हमें एक ये प्रश्न करना है, इसको हल करने के लिए आपको क्या माध्यम दिया गया है कि क्या तरीके हैं। इसके पहला चरण है दी गई सारणी को दोबारा लिखिए। जैसे ये सारणी दी गई है इसको दोबारा लिख लिया, ठीक है। उसके बाद प्रत्येक वर्ग अंतराल का वर्ग चिन्ह निकालो। तो वर्ग चिन्ह कैसे निकालोगे? वर्ग चिन्ह आप इन दोनों को जोड़ के और दो से भाग करके वर्ग चिन्ह निकालोगे। इन दोनों को जोड़ा, पाँच और दस को जोड़ा, पंद्रह आया, पंद्रह को दो से भाग किया तो सात पॉइंट पाँच आया। इस तरीके से आपको वर्ग चिन्ह करना है और इसमें आपको सारों को बार बार जोड़कर दो से भाग करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपने ये देख लिया कि वर्ग माप पाँच का है तो पहले दो निकालो, उसके बाद पाँच पाँच जोड़ते चलो। ये आपको इसको दस और पंद्रह को जोड़ के दो से भाग करो, ऐसे करने की आवश्यकता नहीं है। आप क्या करेंगे, सात पॉइंट पाँच में दो पाँच जमा कर दीजिए। कैसे जमा करोगे? ये तुम्हारा सात पॉइंट पाँच है तो पाँच ऐसे जमा करोगे या सात पॉइंट पाँच पाँच ऐसे जमा करोगे। यहाँ पे जोड़ोगे तो इसका उत्तर आ जाएगा आठ और यहाँ पे जोड़ोगे तो आएगा बारह पॉइंट पाँच। तो कौन सा उत्तर ठीक है? बारह पॉइंट पाँच ठीक है। यहाँ पे क्या गलती हुई है, इस पाँच को इधर दशमलव के नीचे नहीं जोड़ना, यहाँ जोड़ना है, क्योंकि ये जो आपकी जो संख्या है ये दशमलव वाली उधर नहीं है। तो जो हमारी पाँच की जोड़ना होगा वो इधर वाली संख्या के अंदर होगा। ये जो पूर्णांक है आपका, तो सात में पाँच जोड़ा बारह, बारह में पाँच जोड़ा सत्रह, सत्रह में पाँच जोड़ा बाईस, बाईस में पाँच जोड़ा सत्ताईस, पाँच जोड़ा बत्तीस, सैंतीस। इस तरह से बस आपको लिख दीजिए। दशमलव पाँच वहाँ पे कुछ नहीं है तो दशमलव पाँच चलता जा रहा है, वहाँ पे ज़रूर शून्य है, हम सिर्फ पाँच जोड़ रहे हैं। समझ में आई आपको मेरी बात कि आपको ये सबको जोड़ने की और फिर भाग करने की ज़रूरत नहीं, इसमें आपका समय लगेगा। आपसे पहले दो निकालो और पाँच पाँच जोड़ते चलो। और पाँच जोड़ने में क्या गलती हो सकती है वो भी मैंने तुम्हें बताया कि वो दशमलव स्थान में पाँच नहीं जुड़ रहा है, पाँच तुम्हारे पूर्णांक वाले स्थान पर जुड़ रहा है। क्लियर हो गया? उसके बाद फिर आपको एफ आई एक्स आई निकालना है। उसके लिए क्या करोगे, बारंबारता को और वर्ग चिन्ह को गुना करोगे। अब गुना करने में दशमलव का ध्यान रखना, तो आप पच्चीस को सात से गुना करना और फिर एक स्थान के बाद दशमलव लगा देना, ऐसे करना। तो अब आप देखो हम सात पॉइंट पाँच को चार से गुना करते हैं, सात पॉइंट पाँच को चार से गुना करेंगे, चार पंजे बीस, ज़ीरो दो हसल, चार सत्ते अट्ठाईस और दो तीस, फिर एक संख्या के बाद दशमलव लगा दिया, तीस आया। यहाँ पे क्या लिखा है, अट्ठाईस, यानी ये गड़बड़ कर रखी है इन्होंने, सही नहीं कर रखा, ये तीस होना चाहिए। हम इन दोनों को गुना करेंगे, यहाँ उत्तर लिखेंगे, इसको गुना करेंगे यहाँ, इनको गुना करेंगे यहाँ, ऐसे सबको गुना करके लिखते जाना है। तो ये अंक यहाँ पे गलत लिखा गया है।
और हम भी गलती में कोई किसी चीज़ को गुना को गलत कर सकते हैं, यहाँ पे हमारी गलती हो सकती है, worksheet में ये मिस्टेक है। उसके बाद तुम्हें इन सबको जोड़ना है, तो जोड़ने में भी विशेष ध्यान रखना है क्योंकि दशमलव स्थान के नीचे दशमलव होना चाहिए। हाँ, जैसे अभी तुम इस सिंपल नंबर को जोड़ने में अगर कुछ बच्चों से गलतियाँ हुई होंगी कि ढाई में पाँच जोड़ना है तो कुछ बच्चे नहीं ढंग से जोड़ पाते। जैसे हम आपको बोलेंगे बच्चों ढाई में पाँच जोड़ो, तो वो क्या कर देते हैं, पाँच को कैसे जोड़ देते हैं, ऐसे जोड़ देते हैं। जबकि ढाई में पाँच कैसे जुड़ेगा, यहाँ जुड़ेगा पाँच, तो क्या हुआ सात पॉइंट पाँच। तो इसी प्रकार जब तुम्हें बहुत सारी संख्याएँ दशमलव की मिल जाती हैं और उसको तुम्हें जोड़ने को दिया जाता है, तो ये बच्चों, ये बहुत सारे बच्चे मैंने देखा है डेसिमल्स की एडिशन गड़बड़ करते हैं, एफ आई एक्स आई गलत आता है। यहाँ पे worksheet में भी ये रॉन्ग दे रखा है, ये ठीक नहीं है। मैंने इंग्लिश की worksheet आप लोगों के लिए लगाई है, ये मैंने हल कर रखी है, इसको थोड़ा सा आप देख लीजिए। ये तीस आना चाहिए, ये सब संख्याएँ ठीक हैं, ये बिल्कुल इसकी जैसी है बच्चों, सिर्फ इंग्लिश मीडियम है। यहाँ पे मैंने इन सब संख्याओं को करेक्ट करके इधर लिख दिया है, ठीक है। और इसको जोड़ने में तुम देख रहे हो पाँच पाँच दस पंद्रह बीस ज़ीरो दो हसल सात दो नौ नौ दो ग्यारह सात अठारह अठारह पाँच तेईस तेईस सात तीस और पाँच पैंतीस तीन हसल, इस तरीके से तुम जोड़ते चलो तो छः सौ पचहत्तर आ गया। जबकि worksheet में क्या दिया है सिक्स सिक्स सेवन है ना, सिक्स सिक्स सेवन दिया, गलत है ना ये, तो हम इसको कर देंगे छः सौ पचहत्तर। फिर छः सौ पचहत्तर, अच्छा मैंने यहाँ पर ये सेवेंटी गलत लिखा है, सिक्स सेवेंटी फाइव को जब फोर्टी से डिवाइड करोगे, कुल प्रेक्षण आपके यहाँ पे चालीस है, इन सबको जोड़ना है तो ये तुम्हारा है six seventy five, six seventy five हो गया। Six seventy five divided by forty आपका आ गया one sixteen point eight seven five, ठीक है। तो ये जो चीज़ है हमारी ये गलत हुई है, six seventy five by forty होगा और फिर तुम्हारा उत्तर आ रहा है sixteen point eight seven five, ये उत्तर आ रहा है, ठीक है, इन सबको जोड़ के। आ गई मेरी बात समझ में? चलो अब दूसरे पे चले। दूसरा यहाँ पर है कि निम्न बंटन का माध्य पचास है, क्यू का मान ज्ञात करें। अब यहाँ पे इसका माध्य दिया गया है, आपको क्यू निकालना है। तो ये दो प्रश्न हैं आपके, वर्ग अंतराल दे रखी है, बारंबारता दो चीज़ दे रखी है, इसको पहले उतार लो। अब यहाँ पे फिर एक गलती है, चालीस से साठ में क्यू दे रखा है इधर, और इधर साठ से अस्सी में चौबीस दिया है, और जब यहाँ उतारने लगे हैं तो इसको चौबीस दिया, इसको क्यू दिया, ये देखो उल्टा कर रखा है, इसको इधर इसको इधर, चालीस से साठ में चौबीस लिख रखा है जबकि यहाँ क्यू है। तो अब देख लो कि worksheet में बड़ी मिस्टेक्स हैं, हम इसको करेक्ट मान लेते हैं कि ये जो दो उतारे गए ये ठीक उतारे गए, ठीक है। क्वेश्चन में इसको चौबीस कर दो और इसको क्यू कर दो, ऐसे कर दो, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एक्स आई निकालना है, दोनों को जोड़ना है और उसको दो से भाग करना है। तो बीस बटा दो हुआ दस, बीस जमा चालीस हुआ साठ बटा दो हुआ तीस। अब बाकियों को आपको जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, दस में बीस जोड़े तीस, तीस में बीस जोड़े पचास, पचास में बीस जोड़े सत्तर, सत्तर में बीस जोड़े नब्बे। क्यों बीस बीस जोड़ रहे हैं? क्योंकि सबका वर्ग माप यहाँ पे बीस का अंतर है, वर्ग का माप बीस है, इसीलिए हम कर रहे हैं। तो आपको सबको जोड़ने में टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं, दो निकालो और फिर ट्वेंटी ट्वेंटी ऐड करके लिख दो, जैसे पिछले में हमने पाँच पाँच जोड़े थे। अब उसके बाद एफ़ आई एक्स आई कैसे निकलेगा, इन दोनों को गुना करो, सत्रह को दस से गुना करो, इसको इससे करो, इसको इससे करो, इसको इससे करो, इसको इससे करो, और फिर ये तुम्हारे उत्तर प्राप्त हो जाएँगे। यहाँ पे नोट करो, सत्तर को क्यू से गुना करोगे तो सत्तर क्यू आएगा, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, इनको एफ़ आई जोड़ना है। एफ़ आई मतलब इन सारों को जोड़ना है, इन सबको जोड़ने में क्यू अलग है, इसको छोड़ देना आपने, क्यू को छोड़ देना है और बाकी सब जोड़ देना है। देखो इसको छोड़ दो, यहाँ पर इसको छोड़ दो, देखो भाई इसको सत्रह को जोड़ो, बत्तीस में जोड़ो, चौबीस जमा उन्नीस, तो ये तुम्हारा आ जाएगा नाइन्टी टू प्लस क्यू। ये क्यू अलग रहेगा क्योंकि असमान पद आपस में जुड़ते नहीं है। इसी तरह एफ आई एक्स आई निकालोगे, यानी इसको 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 इसको, इन सबको जोड़ दोगे, चार हज़ार चालीस आया और इसमें सत्तर क्यू अलग रहेगा, इन दोनों को नहीं जोड़ सकते। कुछ बच्चे इन्हें भी जोड़ देते हैं जिन्हें यह ध्यान नहीं रहता। बीजगणित में हमें सिखाया गया है कि ये संख्या जिसके साथ ये चर और अचर गुना हो रहे हैं ये अलग है, ये अलग तरह की संख्या है, इसमें सिर्फ अचर है, इसमें चर अचर दोनों गुना हो रहे हैं, समान पद नहीं है, सिर्फ समान पद ही आपके जुड़ते हैं। तो अब फिर उसके बाद सूत्र लगा दोगे, एक्स बार तुम्हारा sigma F I X I upon sigma F I है, इसकी वैल्यू डाल दोगे चार हज़ार चालीस प्लस सत्तर क्यू भाग नब्बे नाइन्टी टू प्लस क्यू। अब इसको हल करने में सरल समीकरण जैसे करते, इसको इससे गुना किया, ये आ गया। उसके बाद एक जैसी संख्या एक जगह लेके जाओ, इसका निशान माइनस में हो जाएगा, घटा दोगे पाँच सौ चालीस साठ हो जाएगा, पचास में सत्तर घटाओगे मतलब इसको इधर ले जाओ, सत्तर में से पचास गए बीस, इनको भाग कर दो तो क्यू का मान आ गया अट्ठाईस। ठीक है, अब हम करते हैं अगला। ये हमारे प्रश्न है कि निम्न सारणी में पैंतीस नगरों की साक्षरता दर दी गई है, माध्य साक्षरता दर ज्ञात करो। तो ये साक्षरता दर आपको दी गई है, आपको इसका माध्य निकालना है। तो ये दो कॉलम ऐसे कैसे उतारेंगे और फिर आगे हम वर्ग चिन्ह निकालेंगे और एफ आई एक्स आई निकालेंगे। इस प्रश्न के अंदर आंकड़ों का माध्य दे रखा है, के का मान निकालना है। जैसे अभी अपने एग्जाम्पल किया, जैसे अभी क्यू निकाला था, इसी प्रकार यहाँ पे माध्य दिया गया है और आपको ये के जो है मिसिंग नंबर इसको ढूंढना है। तो पहले हम पहला प्रश्न करते हैं, ये साक्षरता दर आपको दी गई है, ठीक है, ये आपकी साक्षरता दर है, ठीक है। अब इसके अंदर ये नगरों की संख्या तीन दस ग्यारह आठ तीन, ये देखो तीन दस ग्यारह आठ तीन दी है, ये हमने उतार दिए दो कॉलम। एक्स आई हमने कैसे करा, इन दोनों को जोड़ के भाग दो, दोनों को जोड़ के भाग दो पचास आया, यहाँ पे पचपन और पैंसठ को जोड़ के भाग दो साठ आया। अब तुम देखो सब में दस का अंतर है, दस का साइज़ है ना, तो अब ये दस दस जोड़ते चलो, सत्तर, साठ में दस जोड़े सत्तर सत्तर में दस जोड़े अस्सी अस्सी में दस जोड़े नब्बे। ये हो गया टेबल तैयार। अब अगला एफ़ आई एक्स आई करना है तो यानी एफ़ आई इसको एक्स आई इसके साथ गुना करना है। पचास और तीन को गुना करोगे, डेढ़ सौ आएगा। ऐसे दस को साठ को गुना करोगे छः सौ आएगा। ग्यारह को सत्तर से करोगे, सात सौ सत्तर। आठ को अस्सी से करोगे छः सौ साठ। तीन को नब्बे से दो सौ सत्तर। फिर इन सबको जोड़ दोगे, वो तुम्हारा sigma F I X I हो जाएगा और फिर इसको जोड़ लोगे, सिग्मा एफ़ हो गया। ये टेबल में करके रखना है, ठीक है? उसके बाद सूत्र लिख देना है। ये सूत्र लिखा, अब इसमें वैल्यू डाल दो और उसको भाग कर दो, उत्तर आ गया, ठीक है? दूसरे क्वेश्चन पे चलो, आपको वर्ग अंतराल ऐसे दे रखा है, बारंबारता दे रखी है और माध्य दे रखा है, ठीक है? ये जो के है, इसको हमें ढूंढना है। आठ, बारह, दस, ग्यारह के है, इसको हम चेक कर लेते हैं एक बार कि हमने ठीक लिखा है। आठ, बारह, दस, ग्यारह के, और यहाँ ज़ीरो से दस से लेके पचास तक चल रहा है, ठीक है? तो अब हम ये चेक कर लेते कि हमने ठीक लिखा है, पचास तक है, ये है। तो अब इन दोनों को जोड़ोगे, भाग दो, पाँच आया, इन दोनों को जोड़ोगे, भाग दो, पंद्रह आया। अब तुम देखो ये दस दस का अंतर चल रहा है तो यहाँ पे भी दस का कर लो, पाँच दस पंद्रह पंद्रह दस पच्चीस पच्चीस दस पैंतीस पैंतीस दस पैंतालीस, ये कॉलम कंप्लीट हो गए। बहुत आसान होता है ना, सिर्फ पहले दो निकालो, उसके बाद बस जोड़ दो वर्ग माप में, क्योंकि हमारी सारी सतत है। सतत का मतलब इधर भी दस, ये बीस, तीस, ये सतत चलती है ना कि कोई गैप नहीं होता, इसको हम बोलते हैं सतत वर्ग अंतराल। अब एफ आई एक्स आई कैसे निकालोगे, इस बारंबारता को एक्स आई से गुना करो, आठ पंजे चालीस, बारह को पंद्रह से गुना करो एक सौ चालीस, दस को पच्चीस से गुना करो, ग्यारह को पैंतीस से गुना करो। अब के को पैंतालीस से गुना करोगे तो पैंतालीस की आएगा, ये ध्यान देना, ठीक है। अब इसको जोड़ेंगे, जोड़ने में पैंतालीस के छोड़ दो और बाकी ऊपर वाली सारी जोड़ लो, ये आया। और पैंतालीस के को अलग लिखो क्योंकि असमान पद जुड़ नहीं सकते। इसी प्रकार यहाँ पे इन सबको जोड़ लो और के को अलग रखो, ठीक है। ये आ गया तुम्हारे, ये टेबल में काम कर लिया। अब हम आगे चलते हैं। ये तुम्हारा फॉर्मूला है कि माध्य कैसे निकला, sigma F I X I upon sigma F I. अब माध्य कितना दे रखा है, ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू दे रखा है। इसकी वैल्यू आठ सौ पचपन प्लस पैंतालीस की आई, इसकी इकतालीस प्लस की आई। अब जैसे सरल समीकरण हल करते हैं, इसको इससे गुना किया इक्वल टू आठ सौ पचपन प्लस फोर्टी फाइव किए, ठीक है। इसको इससे गुना कर दो one zero three three point two, इसको इससे गुना करो, ब्रैकेट खोल दी, इसको ऐसे ही रहने दो। फिर 855 को इधर ले जाएंगे, माइनस का निशान हो जाएगा, पच्चीस पॉइंट दो को इधर ले जाएंगे, माइनस का निशान हो जाएगा। तो इन दोनों को घटा दो, दशमलव की घटा में ध्यान रखना है बच्चों कि इसको one zero three three point two करोगे तो एट फिफ्टी फाइव ऐसे लिखना है और फिर घटाना है, ऐसे घटाना है, इस प्रकार से इसको घटाओ। इसी तरह इसमें भी पैंतालीस पॉइंट ज़ीरो लिख के पच्चीस पॉइंट टू यूँ घटाओ, पैंतालीस पॉइंट ज़ीरो लिखो और पच्चीस पॉइंट टू करके इस तरह से घटाओ, ठीक है, ताकि यहाँ मिस्टेक ना हो। फिर इसको इससे भाग कर दो, भाग करने में आसान रहेगा, एक एक संख्या के बाद दशमलव है, सीधा इसको भाग करो, की की वैल्यू नाइन आ गई, ठीक है। तो ये तुम्हारा जो ये प्रश्न हमने करा बच्चों, आपने देखा कि हमारी कहाँ कहाँ मिस्टेक होने के चांसेस होते हैं। हमारे यहाँ मिस्टेक होता है कि हम इनको ये तो तुम सब कर ही जाते हो, यहाँ गुना होने में गड़बड़ होती है, ठीक है। उसके बाद जोड़ने में गड़बड़ होती है और भाग में गड़बड़ होती है। तो ये प्रश्न बहुत ही आसान है, एक समान असमान पद में भी बच्चे गड़बड़ करते हैं, ये बीजगणित के रूल है। तो ये चीज़ें बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान सूत्र है, जिसको सिंपल जमा घटा गुना भाग पूर्णांक की नॉलेज है, पूर्णांक ढंग से आता है और थोड़ा थोड़ा बीजगणित का भी ध्यान है, तो वो इन क्वेश्चंस में अच्छे से मार्क्स ले लेता है। कोई इसमें चिंता करने वाली बात ही नहीं, बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है। जो मिस्टेक्स होती है वो तो मैंने मैंने बता ही दिया कि मिस्टेक्स कहाँ होती है, ठीक है। अपने माइंड को सेंटर में रखोगे तो बहुत, ये मेरी वीडियोस देखते देखते तुम्हें मैं पॉइंट करती रहूँगी ना, तो ये सब करेक्शन हो जाएगा कि कहाँ कहाँ गलती होती है इसमें, ठीक है। तो इसमें practice makes a man perfect वाली चीज़ है, जितना प्रैक्टिस करोगे, तुम देख रहे हो worksheet में ही मिस्टेक्स आ रही हैं, ये कितनी गड़बड़ें आ रही हैं, है ना। मैं भी कोई चीज़ गुना वुना में गड़बड़ कर सकती हूँ, तुम उसको अपने आप चेक करते हो, जितना इसमें प्रैक्टिस करोगे ना, गुना भाग करोगे, उतना ही इसमें परफेक्ट हो जाओगे, ठीक है। सो आज की worksheet यहीं ओवर करें बच्चों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। आप अपना सभी ध्यान रखें, आप सभी को मेरी नमस्कार।